ये है आज की पेंटिंग का मेन इंग्रेडिएंट। जी हाँ फ्रेंड्स, इंग्रेडिएंट खाने का होता है पर आज पेंटिंग का भी।
Friends, welcome back to my channel Art Factory PD. Friends, आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही प्यारा सा एक आर्ट लेकर आई हूँ, potato painting. और potato painting किस तरह से की जाती है और ब्लॉक्स किस तरह से रेडी किए जाते हैं, मैं आपको सब कुछ आज बताने वाली हूँ। इजी ब्लॉक भी बताऊंगी और कॉम्प्लिकेटेड ब्लॉक भी बताऊंगी, जिस तरह जिससे आप जब आप वर्क करेंगे तो आपको दोनों तरह से आता होगा, जैसे मर्जी चाहे आप ब्लॉक्स बना सकते हैं। सुनने में बहुत ईजी लगता है potato painting, लेकिन फ्रेंड्स अगर आपका ब्लॉक ही ठीक से नहीं बना तो फिर आप कैसे करेंगे potato painting. सो, चलिए आज हम ना सस्ती सी एक पेंटिंग करते हैं, बहुत खूबसूरत, बिना ब्लॉक के ब्लॉक करते हैं। मैंने pillow covers बनाए हैं, लास्ट में आपको रिव्यू भी दिया है कि कैसे लग रहे हैं पिलो कवर बनने के बाद। और ये जो आर्ट है इसको हम सूट, dupatta, साड़ी किसी पर भी यूज़ कर सकते हैं, किसी पर भी बना सकते हैं। सो, आज फर्स्ट टाइम मैंने ट्राई किया, बहुत एंजॉय किया और बहुत ही ज़्यादा प्यारा रिजल्ट मुझे मिला। सो, आज की ये वीडियो स्पेशली बच्चों के लिए है, छोटे बच्चों की छुट्टियां होने वाली हैं, वो जल्दी जल्दी देखेंगे, अपनी मम्मा के साथ करेंगे। मेरी बेटी ने भी की है मेरे साथ। सो, चलिए अब बातें नहीं करते। हाँ, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ बहुत सारा शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो बने रहिएगा, पुराने भी होंगे नए हैं तो, क्योंकि Art Factory PD फैमिली है, बहुत बड़ी करनी है हमें, बहुत आगे तक पहुंचना है आप लोगों के साथ। सो, चलिए देखते हैं वीडियो में आज कैसे क्या कुछ किया है। सो फ्रेंड्स, आज की जो ये पेंटिंग है बहुत अच्छी है, बहुत ही जो है ना useful है, इनोवेटिव है, कोई भी इसे कर सकता है। तो देखिए उसके लिए सबसे पहले हम आलू को काटेंगे, यानी कि पटैटो को हम टू पीसेस में डिवाइड करेंगे। इतने पटैटो की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स, हम दो पटेटो से भी चार ब्लॉक बना, बना सकते हैं। और देखिए इस तरह से कोई थोड़ा सा मोटा पेपर ले लीजिएगा। और आपको कोई अगर कॉम्प्लिकेटेड फिगर चाहिए, मीन्स आपको शेप चाहिए, एक जैसी शेप सारी आनी चाहिए, सो आप इस तरह से ना जो शीट्स होती हैं उन पर आप ये जो डिज़ाइन है उसको कट कर लीजिए। अब देखिए मैंने तो यहाँ पर हार्ट बनाया है और हार्ट बहुत प्यारा सा बना है और देखिएगा अभी इसका यूज़ भी हम करने वाले हैं।
सो, ये जो पेंटिंग है हमारी, ये जो है ना फ्लावर से बनाऊंगी वैसे तो मैं, लेकिन ये जो हार्ट के पीसेस हैं इसका भी हम यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले सबको सबसे इजी जो स्टेंसिल है वो मैं आपको बनाना बता रही हूँ। अब आप कहेंगे ये तो हम ऐसे भी बना लेते फ्रेंड्स, बना लेते, लेकिन जब हम इस तरह से वर्क करते हैं कई बार ऐसा होता है कि हमारी जो हार्ट के दोनों तरफ से ना शेप्स अलग-अलग हो जाता है और उसमें प्रॉब्लम आती है। उसके बाद पेंसिल की हेल्प से ना ये इस तरह से मार्क कर लीजिएगा और फिर कोई भी चाकू ले लीजिएगा। मेरे पास ये स्टेंसिल कटर था तो मैं इससे जो है ना ये शेप बना रही हूँ। और इस तरह से ना जो आपका शेप बनाई है वो जो पार्ट है उसको छोड़कर बाकी के पोटैटो को ना इस तरह से निकाल लीजिएगा। और इस तरह से आपका जो है ना स्टेंसिल का जो पार्ट है जहाँ जो हमें पेंट करना है वो उभरा हुआ रहेगा और बाकी का पार्ट जो है आपका नहीं आएगा fabric पर। आप ये fabric पर भी कर सकते हैं, पेपर पर भी कर सकते हैं। बच्चों को सिखाइएगा, गर्मी की छुट्टियां हैं तो कुछ ना कुछ वो भी क्रिएटिव बनाएंगे। तो इस तरह से जो शेप है उसको हम अच्छे से क्लियरली विजिबल कर लेते हैं। अब आप देखिए ये शेप हमारी हार्ट की कितनी प्यारी निकली है। अब देखिए यहाँ पर मैं सिंपल एक लीफ बना रही हूँ बिना पेपर के। आप देखिए दोनों तरह से मैंने आपको बताया ना, तो ये मैं पेपर के बिना आपको बता रही हूँ। और देखिए इस तरह से शेप बनाने के बाद उसका भी सेम ही प्रोसीजर है किस तरह से हमें निकालना है। लेकिन फ्रेंड्स जो ये निकालने का काम है ना, इसको थोड़ा सा सावधानी से कीजिएगा, तभी आपका जो है ना उभार वो बहुत अच्छे से आएगा। और ये जो पीसेस हैं इनको निकाल लीजिए। अब आप कहेंगे इतने आलू की बर्बादी, फ्रेंड्स दो ही आलू लगेंगे और ज़्यादा इसमें कुछ ना खर्चा लगना है ना मेहनत लगनी है। अब जो इम्प्रेशंस हमें लीफ इम्प्रेशंस देने हैं उनको इस तरह से निकालिएगा फ्रेंड्स, बहुत बारीक इसमें बीच में से कट लगाइएगा और उसके बाद जो सेंटर का पार्ट है उसे रिमूव कर दीजिएगा। और इससे आपका जो ये लाइंस है ना ये आपकी ब्लैंक भी विजिबल होंगी और बाकी का जो पोर्शन है वहाँ आपका कलर जो है ना लगेगा। किस तरह से यूज़ करना है ये मैं आपको अभी पूरी डिटेल के साथ बताने वाली हूँ। अब ये देखिए ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड जो है ना हमारा स्टेंसिल है, हमारा ब्लॉक है और इसको मैंने इस तरह से बनाया है। सबसे इजी मेथड मैं आपको बता रही हूँ इसका। और देखिए ये जो है ना इसको हम इस तरह से निकालेंगे और पीसेस को निकालते जाएंगे, क्योंकि यहाँ हमें ना लाइंस का जो है ना शेप देना। अब देखिए यहाँ से जो पोटैटो थोड़ा सा साथ में कट हो गया, तो इन बातों का ध्यान रखिए रखिएगा आप भी कि इस तरह से एक्स्ट्रा कटिंग ना हो। लेकिन मुझे यहाँ थोड़ी सी शेप देनी थी इसी तरह की कुछ, तो मैंने उसको
जो है ना एज इट इज़ छोड़ दिया। अब ये देखिए मैं इसको इस तरह से पेटल्स की शेप दे रही हूँ, है ना। बहुत प्यारा सा ये ब्लॉक बहुत अच्छा बना है मेरा, तो इसको फेंकने का भी दिल नहीं कर रहा था फ्रेंड्स। इतना खूबसूरत बना है, एक एक पेटल है जो वो इक्वल बनी है और इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा आया है। अब मार्केट से हम ब्लॉक्स ख़रीदते हैं, कई बार उनका रिज़ल्ट अच्छा आता है, कई बार उनका ख़राब आता है। तो मैं वाइट pillow cover पर कर रही हूँ, लेकिन करने से पहले जो है ना सावधानी वो ये रखनी होगी कि उसके अंदर आपको न्यूज़पेपर डालना होगा और कुछ हार्ड सरफेस आपका ना उसके नीचे होना चाहिए fabric के, ताकि आपका जो ब्लॉक का इम्प्रेशन है वो बहुत अच्छे से विजिबल हो, बहुत अच्छे से आए। तो मैं ये जो न्यूज़पेपर है इसके अंदर डाल देती हूँ। उसके बाद इसके अंदर मैं कार्डबोर्ड भी इंसर्ट कर दूँगी। अगर अनस्टिच्ड है आपका pillow cover तो उसमें करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, उसको सिर्फ हार्ड सरफेस पर बिछाकर आप मार्किंग कर लीजिएगा कहाँ कहाँ क्या क्या करना है और फिर आप कीजिएगा। तो अब मैं दो कॉर्नर पर करूँगी और ये क्रिम्सन रेड कलर में ले रही हूँ और सिंपली जो हम ब्लॉक पेंटिंग करते हैं ना बिल्कुल उसी तरह से। तो देखिए ये कलर थोड़ा सा मेरा थिक हो गया था क्योंकि डेली यूज़ होते हैं और गर्मी का मौसम है, फ़ैन की हवा में ये थिक हो गए थे। तो मैं पहले ग्रीन कलर निकाल लिया, अब इसमें मीडियम ऐड करके मैंने थोड़ा पतला किया कलर को और उसके बाद मैंने निकाल लिया। फिर एक स्पून लेकर आप इनको अच्छे से ना इस स्पंज पर फैला लीजिएगा और मैं इन्हीं दो कलर से आज पेंटिंग करने वाली हूँ। और भी करेंगे फ्रेंड्स, इससे बड़ा मज़ा आया मुझे। हम इससे ना बड़ा प्रोजेक्ट भी कुछ बनाएंगे। ये तो छोटे से pillow cover थे और बेडशीट भी हम इससे बनाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमें हमारे दोनों कलर रेडी हो गए हैं। आपके पटेटो के साइज़ के अकॉर्डिंगली आप ये कलर है अपनी स्पंज पर फैला लीजिए। तो देखिए सबसे पहले मैं सबसे प्यारे ब्लॉक से ही आपको करना बताऊंगी और ये देखिएगा अब इसका इम्प्रेशन कितना फ़ाइन, कितना ब्यूटीफुल आएगा। ये मेरा भी फर्स्ट ट्रायल है फ्रेंड्स, तो बताइएगा रिज़ल्ट कैसा लगा आप सभी को। रिज़ल्ट के लिए मैं जो है ना आप लोगों को इंतज़ार करवा रही हूँ क्योंकि हर अच्छी चीज़ में थोड़ा सा समय लगता है। तो आप देख रहे हैं इम्प्रेशन कितना प्यारा आया है। बस यही जो खुशी है ना आपके चेहरे पर ये इम्प्रेशन देखने के बाद, यही मुझे बहुत पसंद है। और इस स्माइल को बनाए रखिएगा और अपनी क्रिएशन ना ज़रूर बनाइएगा किसी ना किसी चीज़ पर। मैं बहुत जल्द आपके लिए ना बहुत अच्छा सा कुछ और लेके आने वाली हूँ पटेटो से ही। बड़े साइज़ के, छोटे साइज़ के पटेटो आप भी तैयार कर लीजिएगा, साथ-साथ बनाएंगे फिर। तो देखिए ये जो है हमारा फ्लावर, इसको बिल्कुल जैसे हम ब्लॉक पेंटिंग करते हैं ना उसको भी ऊपर से मारना पड़ता है, बिल्कुल उसी तरह से हम करेंगे। अब बारी है ग्रीन कलर की, तो ग्रीन कलर के लिए मैं पहले बड़ा वाला लीफ यूज़ कर रही हूँ। मैंने एक इसकी वीडियो शूट नहीं की थी और ये भी मैंने छोटे वाले लीफ की तरह ही बनाया है। अब देखिए इसको भी मैंने इस तरह से रखा और ये इम्प्रेशन आप देखिए कितना प्यारा, कितना ब्यूटीफुल है। ना कोई मेहनत, ना कोई शेडिंग, ना कोई मर्जिंग, बस हमारी पेंटिंग डन।
दस मिनट में आपका आर्टिकल तैयार हो सकता है फ्रेंड्स। अब ये छोटे लीफ है, क्योंकि अब हमारा प्लांट है तो उसमें बड़े लीफ भी होंगे, छोटे लीफ भी होंगे। बस रिज़ल्ट है जो वो हमारा थोड़ा सा अलग अलग मिल सकता है, क्योंकि कई बार इम्प्रेशन पर बात होती है, क्योंकि छोटा जो आलू है हमारा उस पर हम अच्छे से दबाव नहीं दे पाते तो कहीं ना कहीं से थोड़ा बहुत रह जाता है, बट वो भी बहुत अच्छा लगता है इस पेंटिंग में। और आप लोग ट्राई करेंगे जब इस चीज़ को देखिएगा, एंजॉय कीजिएगा। बहुत जो है ना इसका रिज़ल्ट मुझे अच्छा लगा, करने का जो मेथड है वो भी मुझे बहुत इजी लगा। और हाँ, मेरी परी ने भी ब्लॉक से बहुत सारा एक पूरा पेपर भर दिया, इतने सारा ये बनाया है। तो अब ये देखिए जो मेरा हार्ट शेप था उससे भी मैं फ्लावर क्रिएट कर रही हूँ। आप इस तरह से भी फ्लावर बना सकते हैं। एक पेटल बना लीजिए और उसको अपने अकॉर्डिंगली एडजस्ट कर लीजिए, या फिर मेरी तरह से पूरा फ्लावर है वो एक ही पोटैटो पर बना लीजिए और उसको आप जो है ना अपने अकॉर्डिंगली क्रिएट कर दीजिए। अब देखिए ये जो छोटे छोटे फ्लावर है, मैंने इनको भी हार्ट को भी यहाँ पर फ्लावर की शेप दी है। और जो लास्ट का मेरा रिज़ल्ट है वो आप देखिएगा, पूरे पिल्लो पर मैंने ये जो हार्ट शेप है ना इसको स्प्रेड किया है। बहुत प्यारा लग रहा है फ्रेंड्स। आप जब इसको देखेंगे फिर मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और आपकी जो है ना वैल्यूएबल थिंकिंग हमारी इस आर्ट के बारे में वो भी मुझे ज़रूर से ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा, क्या कुछ आपको समझ में आया, नहीं भी आया तो क्या नहीं आया, मैं आपको ज़रूर क्लियर करूँगी फ्रेंड्स। और हमारी पेंटिंग इसके साथ होती है कंप्लीट और जो रिज़ल्ट है वो अब आप देखेंगे। सो ब्रश से हम ये स्टेम्स बना रहे हैं, ये भी आप पोटैटो से बना सकते हैं, लेकिन फ्रेंड्स ज़्यादा झंझट हो जाएगा, पोटैटो में कटिंग ज़्यादा होगी, बचेगा कम, तो इसीलिए मैं ये ब्रश से कर रही हूँ। और इसमें मैंने थोड़ा थोड़ा सा सेंटर में येलो इम्प्रेशन भी दिया है, आ, मतलब इसका जो सेंटर पार्ट है वो बनाया है। और थोड़ी सी मैंने फिर लास्ट में इसमें वाइट डॉट भी दिए हैं। सो वाइट डॉट डॉट वगैरह की वीडियोस में तो ना बहुत बार मैं दिखा चुकी हूँ। और अब ये है हमारा रिज़ल्ट, है ना, बहुत खूबसूरत। देखिए पूरा व्यू बेड का कितना प्यारा लग रहा है ना इसके साथ, और किसी भी बेडशीट के साथ आप इसको मैच कर सकते हैं। सो ये देखिए हमारा रिज़ल्ट है ना, बहुत ज़्यादा ही ऑसम, मुझे बहुत अच्छा लगा। आप लोगों को कैसा लगा है ज़रूर से ज़रूर कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा। और वीडियो पसंद आई है ना फ्रेंड्स, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे साथ बने रहिए। Art Factory PD को बड़ा करने में मेरी हेल्प कीजिए। हमें भी बहुत बड़े जो है ना एक लक्ष्य पर पहुंचना है आप लोगों का हाथ थाम कर, तो मेरे साथ मेरा हाथ थाम कर बने रहिए और पूरा जो है ना मेरा सफ़र आप लोग उसके गवाह हैं। तो अगर आप ब्लॉक पेंटिंग शॉल पर देखना चाहते हैं तो लेफ़्ट साइड में क्लिक कीजिए और अगर आप सिल्क पेंटिंग सीखना चाहते हैं तो राइट साइड में क्लिक कीजिए।